Hello guys, Investment Gyan channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम एसबीआई के एक म्यूचुअल फंड को रिव्यू करेंगे जिसने ओवरऑल दोस्तों एफडी आरडी के कंपैरिजन में दो गुने से भी ज़्यादा रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। जी हाँ दोस्तों, जब से ये स्कीम शुरू हुई है तब से लेकर आज तक लगभग 10 साल पुरानी, 10 साल से भी ज़्यादा पुरानी ये स्कीम है और तब से लेकर आज तक इसने ऑन एन एवरेज 16.20% के रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। पिछले पाँच साल में भी इसने दोस्तों 17.21% के रिटर्न्स दिए हैं। जबकि अगर आप किसी भी बैंक के अंदर या पोस्ट ऑफिस के अंदर अगर आप एफडी या आरडी या पीपीएफ के रेट्स देखेंगे तो वो दोस्तों आपको साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा नहीं दिखाई देंगे। लेकिन यहाँ पर इसने दोस्तों 17.21% के रिटर्न्स दिए हैं। तो पिछले पाँच साल में भी एफडी आरडी के कंपैरिजन में लगभग ढाई गुने रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। अगर हम तीन साल के इसके रिटर्न्स देखें तो दोस्तों 18.86% के रिटर्न्स हैं। पिछले एक साल के इसके रिटर्न 23.86% के हैं। तो ओवरऑल ये एक शानदार फंड है, बेहतरीन फंड है, काफ़ी पुराना फंड है और अगर ये ऑन एन एवरेज 16% से भी ज़्यादा के रिटर्न्स मेंटेन कर सकता है, जबकि कोरोना का टाइम भी आया है, उसके बाद में कई बार मार्केट में दोस्तों गिरावट भी देखने को मिली है, उसके बावजूद भी अगर ये 16% के रिटर्न्स को मेंटेन करके रख सकता है तो हम ये एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि ये फंड आगे आने वाले टाइम में भी 15-16% के रिटर्न्स हमें प्रोवाइड करा कर दे सकता है। एसबीआई के इस फंड का नाम है SBI focused equity fund. ये एक डायरेक्ट ग्रोथ प्लान है जिसके अंदर अगर आप चाहें तो मंथली बेसिस पर SIP भी कर सकते हैं और अगर आप लमसम में इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं। SIP के फॉर्म में आप मिनिमम 500 रुपीज़ पर मंथ, उसके ऊपर जितना आपका बजट हो यानी एक हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार इन्वेस्ट कर सकते हैं। और अगर आप लमसम इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एक साथ आपको पाँच हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और ऊपर जितना आपका बजट हो उतना पैसा आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें कि किन कंपनीज़ के अंदर ये फंड अपने पैसे को इन्वेस्ट करता है, फिर हम कैलकुलेटर पर चलेंगे और देखेंगे कि अलग-अलग टाइम पीरियड पर हमें ये फंड कितना पैसा कमा कर दे सकता है। तो मुथूट फाइनेंस के अंदर, इसके अलावा एचडीएफसी बैंक के अंदर, डीवीज लेबोरेटरीज, कोटक महिंद्रा बैंक और जो दोस्तों नेटफ्लिक्स है, यूएसए, कुछ एक यूएसए की कंपनीज जो हैं, अल्फ़ाबेट है, मुथूट फाइनेंस, ये जो बाहर की कंपनीज़ हैं इनके अंदर भी ये अपने पैसे को इन्वेस्ट करता है। जो फॉरेन इक्विटी हैं, दो फॉरेन इक्विटी के अंदर इन्वेस्टमेंट है और बाकी इंडियन जो टॉप की कंपनीज़ हैं उनके अंदर इसका इन्वेस्टमेंट है। अब दोस्तों अगर हम ये मानकर चलें कि ये फंड अगर आगे आने वाले टाइम में हमें 16% के रिटर्न्स भी प्रोवाइड करा कर दे दे और हम इसके अंदर हर महीने पच्चीस सौ रुपये महीने का इन्वेस्ट करें, तो आप ये इन्वेस्टमेंट एक साल के लिए भी कर सकते हैं, पाँच साल के लिए भी कर सकते हैं और उससे ज़्यादा समय के लिए भी आप ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप पाँच साल तक कंटिन्यू पच्चीस सौ रुपये हर महीने इस फंड के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो टोटल इन्वेस्टमेंट जो आपका होगा वो एक लाख पचास हज़ार का होगा।
और जो एस्टिमेटेड रिटर्न्स आपको मिलेंगे 16% के हिसाब से वो अस्सी हज़ार से ज़्यादा के होंगे। और फाइनल अमाउंट जो हमने इन्वेस्ट किया एक लाख पचास हज़ार और अस्सी हज़ार जो एस्टिमेटेड रिटर्न्स मिले, इन दोनों को मिलाकर फाइनली दो लाख तीस हज़ार रुपये का हमारा अमाउंट हो जाता है। वहीं अगर हम 10 साल के टाइम पीरियड की बात करें तो 3 लाख रुपए टोटल हमारे इन्वेस्ट होंगे अगले 10 सालों में, और जो एस्टिमेटेड रिटर्न्स हमें मिलेंगे वो चार लाख इकतालीस हज़ार रुपये के होंगे और फाइनल अमाउंट हमारा सात लाख इकतालीस हज़ार रुपये हो चुका होगा। 15 सालों की अगर हम टाइम पीरियड की बात करें तो चार लाख पचास हज़ार रुपये का हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट होगा, चौदह लाख इक्कीस हज़ार रुपये के हमें एस्टिमेटेड रिटर्न्स मिलेंगे और फाइनल वैल्यू हमारी बढ़कर अट्ठारह लाख इकहत्तर हज़ार रुपये हो चुकी होगी। 20 साल के टाइम पीरियड की अगर हम बात करें तो 6 लाख रुपए टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट होगा और सैंतीस लाख तिहत्तर हज़ार रुपये हमें एस्टिमेटेड रिटर्न्स के रूप में मिलेंगे और फाइनल अमाउंट हमारा तैंतालीस लाख तिहत्तर हज़ार रुपये का हो चुका होगा। अगर आप रिटायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं, यानी आपके पास में 30 साल का टाइम पीरियड है, तो उस केस में दोस्तों जो 30 सालों में आपका इन्वेस्टमेंट होगा वो 9 लाख रुपए का होगा, 2500 रुपये हर महीने के हिसाब से। लेकिन जो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न्स मिलेंगे वो दो करोड़ सौ बारह लाख रुपए के आसपास होंगे और फाइनल अमाउंट हमारा कितना हो जाएगा, दो करोड़ इक्कीस लाख रुपए के आसपास हमारा फाइनल अमाउंट हो चुका होगा। इसी तरह से आप अगर चाहें तो लमसम भी इन्वेस्टमेंट इस फंड के अंदर करके आप छोड़ सकते हैं। मान लीजिए अगर आप पचास हज़ार रुपये एक बार में इन्वेस्ट करके छोड़ते हैं अगले तीस सालों के लिए, तो हमारा पचास हज़ार रुपये बढ़कर दोस्तों बयालीस लाख बानवे हज़ार रुपये हो जाता है। वहीं अगर हम पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में हमारा पचास हज़ार रुपये बढ़कर एक लाख पाँच हज़ार रुपये हो जाता है सिक्सटीन परसेंट रिटर्न के हिसाब से। और अगर हम दस साल के टाइम पीरियड की बात करें तो हमारा पचास हज़ार रुपये दोस्तों बढ़कर दो लाख बीस हज़ार रुपये हो चुका होगा। इसी तरह से अगर हम बात करें दोस्तों पंद्रह साल की, तो हमारा पचास हज़ार रुपये बढ़कर चार लाख तिरसठ हज़ार रुपये हो जाता है। अब दोस्तों आप इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं। SBI के अंदर वैसे तो और भी कई सारे फंड्स हैं, लेकिन ये फंड ख़ास है क्योंकि इसके ओवरऑल रिटर्न्स जो हैं वो काफ़ी अट्रैक्टिव हैं। तो आपको अगर इन्वेस्टमेंट खुद से करना है तो आप खुद भी कर सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट से भी जाकर आप कर सकते हैं। अगर आपको खुद से इन्वेस्टमेंट करना है तो आपके पास में एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए। ये डीमैट अकाउंट आप GROWW या ZERODHA के अंदर खोल सकते हैं। अगर आप खुद से अपने फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे और डायरेक्ट कैटेगरी में करेंगे तो फिर आपसे दोस्तों किसी भी तरह का कोई एजेंट कमीशन नहीं कटेगा और आपके फंड की ग्रोथ का सिर्फ और सिर्फ आप ही को लाभ मिलेगा। GROWW और ZERODHA दोनों के ही लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। धन्यवाद।